तो चैप्टर का नाम क्या है? सुदामा चरित। तो सुदामा के बारे में कुछ जानते हो तुम?
क्या बेस्ट फ्रेंड थे कृष्ण जी के।
किसके? अच्छा अच्छा, श्री कृष्ण भगवान के बेस्ट फ्रेंड थे। और वो अमीर थे या गरीब थे?
गरीब थे।
अच्छा अच्छा अच्छा, देखो तो जो पहला चार लाइन है उसमें क्या है कि शीश पगा न झगा तन में, प्रभु जाने को आही बसे कही ग्राम, धोती फटी सी लटी दुपटी, अरु पाए उपानेहु को नहीं सामा, द्वार खड़ो द्विज दुर्बल एक, रहियो चकिसु वसुधा अभिरामा, पूछत दीन दयाल को धाम, बतावत आपनो नाम सुदामा।
संस्कृत में है।
तो इसमें जो चार लाइनें लिखी हैं आ, मेरे ख्याल से ये ब्रज भाषा में लिखी हुई है, है ना।
हम्म।
और आ, ऐसा है कि कृष्ण जो हैं कि आ, राजा हैं द्वारिका के, और वो अपने राजमहल में बैठे हैं और उनसे मिलने के लिए उनका गरीब दोस्त सुदामा आता है। तो द्वारपाल या सैनिक वगैरह जो हैं वो उसे रोकते हैं। तो रोकते हैं तो वो अपना परिचय बताता है कि ऐसे ऐसे आप उनको जा कर के बताइए कृष्ण को कि मेरा नाम सुदामा है और मैं मिलने आया हूँ। तो वो जो सैनिक है वो श्री कृष्ण के पास जा कर के सुदामा के बारे में कैसे डिस्क्राइब करता है कि वो कैसा आदमी है। तो कहता है कि शीश पगा न झगा तन में, मतलब कि सिर पर पगड़ी भी नहीं है और शरीर पर पूरे कपड़े नहीं हैं जितने की होने चाहिए। और जाने को आहू बसे के ही ग्रामा, और पता नहीं बता रहे हैं कि किसी गांव के रहने वाले हैं, किसी गांव के रहने वाले हैं।
पंडित था ना।
धोती फटी सी लटी दुपटी, और जो उसने धोती पहन रखी है वो भी फटी हुई है।
हम्म।
धोती कैसी होती है जानते हो ना?
हम्म।
हम्म। और पाँव उपानहु को नहीं सामा, द्वार खरो द्विज दुर्बल एक, दरवाजे पर एक गरीब आदमी खड़ा है, एक गरीब ब्राह्मण खड़ा है, और दिखने में भी वो दुबला पतला है, इसीलिए दुर्बल लिखा हुआ है। रहियो चकसू वसुधा अभिरामा, वो बस आंखों से ऐसे आ, देख रहा है जैसे कि वो आपको देखना चाहता हो, बहुत व्याकुल हो, आ, बहुत डेस्परेट हो आपको देखने के लिए।
हम्म। हम्म।
पूछत दीन दयाल को धाम, बतावत आपनो नाम सुदामा। और वो पूछ रहा है सब लोगों से कि इस जगह के राजा मतलब आप भगवान कृष्ण कहाँ रह रहे हैं, जो दीन दयालु हैं, जो गरीबों पर बहुत दया करते हैं, वो कहाँ हैं, किधर हैं। और जब हम लोग उससे पूछते हैं कि भाई तुम कौन हो, कौन हो, तो वो कहता है कि मेरा नाम सुदामा है।
अच्छा, अब अगली चौपाई में देखो क्या है। इस चार चार लाइनों को ना चौपाई कहते हैं Hindi में।
हम्म।
ऐसे बेहाल बिवाइन सो पग कंटक जाल लगे पुनि जोए, हाय महादुख पायो सखा तुम आए इते न किते दिन खोए। देखि सुदामा की दीन दशा करुणा करके करुणा निधि रोए, पानी परात को हाथ छुयो नहीं नैनन के जल सो पग धोए। तो जैसे ही भगवान कृष्ण नाम सुनते हैं कि अरे वो सुदामा है, तो वो दौड़े दौड़े आते हैं और देखते हैं कि ये जो उनका दोस्त है उसके पैर में बिवाई फटी हुई है, क्योंकि उसके पहनने के लिए उसके पास में खड़ाऊ नहीं है, चप्पल नहीं है, बिवाई फटी हुई है और उसमें ना कांटे भी घुसे हुए हैं, उसकी वजह से उसमें कई जगह पर छेद भी है।
चप्पल नहीं।
और भगवान कृष्ण उससे बोलते हैं कि सखा, दोस्तों को सखा बोलते हैं ब्रजभाषा में।
हम्म।
अच्छा, कि मेरे दोस्त तुमको इतना दुख क्यों मिला, तुम इतने दुखी क्यों हो और इतना दुख करके तुम कैसे आए और तुम इतने दिन तक कहाँ खोए हुए थे, तुम पहले मुझसे मिलने के लिए क्यों नहीं आए। और फिर वो कहते हैं देखी सुदामा की दीन दशा, और वो देखते हैं कि उनका जो दोस्त है सुदामा वो बहुत ही गरीब अवस्था में है, बहुत दीनहीन अवस्था में है, उसके पास कपड़े नहीं हैं पहनने के लिए, हो सकता है घर पर खाने पीने की चीज़ें भी ना हो।
हम्म।
करुणा करके करुणानिधि रोए। तो यहाँ पर करुणानिधि कौन है? यहाँ पर करुणानिधि भगवान कृष्ण हैं। करुणानिधि मतलब जो दूसरे लोगों पर दया करते हैं, उनकी मदद करना चाहते हैं, है ना, तो इसीलिए उन्हें करुणानिधि कहा गया है।
हम्म।
और फिर रोने लगे ऐसा कुछ कह करके, और सुदामा की दीनहीन दशा देख करके, उनकी दुर्बलता देख करके, गरीबी देख करके कृष्ण भगवान रोने लगे। और फिर उसके बाद उनके जो आ, नौकर वगैरह थे, जो परात में पानी लेकर के आए थे कि हाँ इन्होंने मंगवाया था श्री कृष्ण भगवान ने कि मैं अपने दोस्त का पैर धोऊंगा अपने हाथों से, तो इन्होंने उस पानी को हाथ से छुआ भी नहीं और कृष्ण भगवान की आंख से इतने ज़्यादा आंसू निकले कि उसी से उन्होंने अपने दोस्त का पैर धो दिया।
हम्म। जहाँ ऐसा कैसे हो सकता है?
हाँ, ऐसा होता है। अच्छा, अब अगले आगे में ना दो लाइन है। कछु भाभी हमको दिया सो तुम काहे न देत, चापी पोटड़ी कांख में रहे कहो कही हेतु। अब उसके बाद कृष्ण भगवान उस सुदामा से बोल रहे हैं कि मेरे लिए भाभी ने कुछ दिया होगा, वो तुम मुझे क्यों नहीं दे रहे हो।
है ना।
हम्म, तो उनको कैसे पता चला?
अरे और प्रेम है तो उसने सोचा ऐसा भगवान कृष्ण ने कि भाई मेरा दोस्त मिलने आ रहा है और जब मेरे दोस्त की पत्नी को मालूम है कि मैं इनका दोस्त हूँ तो कुछ भी छोटा मोटा गिफ्ट या कोई खाने की चीज़ उन्होंने ज़रूर दी होगी, है ना।
हम्म।
तो फिर कृष्ण भगवान उससे कहते हैं सुदामा से कि तुम अपने कांख में यहाँ पे देखो ना, ये जो तुम पोटली एक छोटी सी दबा रखे हो उसमें क्या है, वो तुम मुझे क्यों नहीं दे रहे हो, मांग रहे हैं उससे। अच्छा, आगे चना गुरुमात दये ते ले तुम चाबी हमें नहीं दीने, श्याम कहियो मुस्काए सुदामा सो चोरी की बान में हो जो प्रवीणे। पोटरी कांख में चापी रहे तुम खोलत नहीं सुधा रस भीने, पाछली बानी अजौ न तजो तुम तैसही भाभी के तंदुल कीन्हे। फिर उसके बाद में कृष्ण भगवान सुदामा से कहते हैं कि बचपन में भी जब मैं और तुम गुरु जी से पढ़ने जाया करते थे तो एक्चुअली में सुदामा के जो पिताजी थे ना वही गुरु थे कृष्ण के, और सुदामा की जो माँ थी तो वो उनकी गुरु माता हो गई, है ना।
हम्म।
तो वो आ, इसको कुछ चना चबेना कुछ भूजा वगैरह दिया करती थी सुदामा को। तो उसके बाद में पढ़ने के बाद जब कृष्ण और सुदामा खेलने जाते थे, पेड़ वेड़ पर इधर घूमते थे बैठते थे, तो सुदामा अकेले बैठे बैठे वो चना चबेना खा लेता था, वो कृष्ण से शेयर नहीं करता था। तो वही कृष्ण यहाँ पर कहते हैं कि बचपन में भी जब गुरु माता चना वगैरह दिया करती थी तब भी तुम चोरी करके अकेले अकेले खा लेते थे, मुझसे शेयर नहीं करते थे, है ना। और मुझे मालूम है कि इस तरह की बातें छिपाने में या इस तरह की मुझसे चोरी करने में तुम बचपन से ही प्रवीण हो, तेज हो, एक्सपर्ट हो, है ना।
माहिर
प्रवीण इसीलिए लिखा गया इसमें। पोटरी कांख में चापी रहे तुम खोलत नहीं सुधारस भीने। और अभी भी तुम अपनी कांख में ये पोटली दबाए हुए हैं जिसमें कुछ बहुत प्यारी सी चीज़ है मेरे लिए।
हम्म।
पाछली बानी अजौ न तजो तुम तैसे ही भाभी के तंदुल कीन्हे। और पिछली बात भी तुम अभी तक नहीं भूले हो, और अभी भी जब भाभी ने मेरे लिए कुछ भेजा है तो तुम मुझे बता नहीं रहे हो। वह पुलकिनी वह उठी मिलनी वह आदर की बात, वह पठवनी गोपाल की कछो न जानी जात। कहा भयो जो अब भयो हरि को राज समाज, हो आवत नहीं हुतो वाही पठियो ठेली। घर घर कर ओढ़त फिरे तनक दही के काज, अब कहियो समझाए के बहुधन धरो सकेली। अब यहाँ पर इस ये जो छह लाइन है इसमें ये बता रहे हैं कि सुदामा को जब इतना आदर मिला, इतना प्रेम मिला कृष्ण से, कृष्ण भगवान से, तो वो भाव विह्वल हो गया, उसके भी आंसू निकलने लगे। और वो सोचने लगा कि अरे मैंने तो इसको कुछ बताया ही नहीं है, तब भी ये सारी बातें कैसे जान रहा है कि इसकी भाभी ने इसके लिए कुछ गिफ्ट भेजा है, कुछ खाने की चीज़ भेजी है, है ना। और फिर वो सोचने लगा कि ये कितने बड़े हैं या ये कितने महापुरुष हैं जो किसी भी आदमी के मन की बात, उसके घर की बात, उसकी दिक्कत की सारी बातें मन ही मन जान लेते हैं बिना बात किए हुए, बिना वो चीज़ किए हुए। फिर वो बताते हैं
मनु मनु इधर आ पाँच मिनट।
हाँ।
कि ऐसे ऐसे कि इनको तो ये भी चीज़ मालूम है कि मैं वहाँ पर भिक्षाटन करता हूँ, मैं घर घर जा कर के भीख मांगता हूँ और लोगों से खाने की चीज़ लेकर के आता हूँ और तब जा कर के मेरे घर में लोगों का खाना पीना हो पाता है। ठीक है। अब
अच्छा मतलब वो पंडित भी नहीं थे।
हाँ, पंडित थे लेकिन बहुत गरीब पंडित थे, तो भिक्षा मांग करके, मांग चांग करके उनका काम चलता था।
हम्म।
वैसोई राज समाज बने गजबाज घने मन संभ्रम छायो। कैंधो पड़ियो कहूँ मारग मूली भूली कि फैरी के मैं अब द्वारका आयो। भवन बिला कि वे को मन लोचत अब सोचत ही सब गांव मझायो। पूछत पारे फिरे सब सो पड़ी झोपड़ी को कहूँ खोज न पायो। अच्छा, तो अब क्या हुआ कि भगवान कृष्ण ने मन ही मन सोचा कि मैं इसको खुशी कैसे दे सकता हूँ, है ना। अच्छा, तो उसके पहले में आ, वो बता रहा है सुदामा कि जब उसको पता चला कि भगवान कृष्ण बहुत बड़े राजा बन गए हैं, तब उनके घर के लोगों ने और आसपास के लोगों ने भी इनसे कहा और समझाया कि भाई अब तुम ये भिक्षाटन का काम क्यों करते हो, सब जगह भीख क्यों मांगते हो, मांग मांग करके खाने पीने का काम क्यों करते हो, इतनी गरीबी में क्यों रहते हो, तुम्हारा दोस्त तो बहुत बड़ा अमीर आदमी है, वो तो राजा है, राजा, क्यों नहीं तुम द्वारका में उनके पास मिलने जाते और उनसे कुछ मांग करके लाते हो, वो तुम्हारी जरूर मदद करेंगे। तो ये बात भी कृष्ण भगवान ने उसके मन की पढ़ ली, जो वो कह नहीं पा रहा था सुदामा, उसे कुछ मदद चाहिए था, वो अपनी स्थिति ठीक करना चाहता था।
हम्म।
उसके गांव के लोगों ने और उसकी मिसेज ने यही कह करके उसको भेजा था। ठीक है, तो अब कृष्ण भगवान ने ये किया कि इन्होंने अपने कुछ सैनिक सिपाही इनके गांव भेज दिए और वो बातें कर रहे हैं सुदामा से, और उन्होंने इशारा करके अपने कुछ सिपाहियों को उनके गांव भेज दिया कि भाई जाओ इनके गांव और जहां इनका घर है उसका जरा पता लगाओ।
हम्म।
हम्म। कै वह टूटी सी छानी हती कह कंचन के अब धाम सुहावत। कै पग में पनही न हती कहूँ लै गजराज हूँ ठाढ़ महावत।
भूमि कठौर पे रात कटे कह कोमल सैज पे नींद न आवत। के जुड़तो नहीं को दो सवा प्रभु के प्रताप ते दाख न भावत। तो उन्होंने कृष्ण भगवान ने अपने सैनिकों को भेज दिया था उसके गांव में कि उसके घर का पता लगाओ, और उसके साथ में जैसे ही इनको उसके घर का पता लगा तो इन्होंने उसके लिए एक बड़ा सा महल बनवा दिया और आसपास का बहुत सारा खेत वगैरह दे दिया, बहुत सारे घोड़े हाथी वगैरह उसके दरवाजे पर खड़ा कर दिए, बहुत सारे नौकर चाकर लगा दिए, बहुत सारा अनाज का कोठरी वगैरह दे दिया।
पागल। <laughs>
तो जब ये सुदामा यहाँ से वापस वहाँ लौट के गया तो वो तो रास्ते में ये सोचते सोचते गया कि मैंने तो भगवान कृष्ण से कुछ मांगा ही नहीं, मुझे मेरी पत्नी ने इतना समझा कर भेजा था, गांव के लोगों ने इतना समझा कर भेजा था कि तुम उनसे ये चीज़ मांग लेना, वो चीज़ मांग लेना, और मैंने तो कुछ मांगा ही नहीं, अब क्या होगा, मैं गांव के लोगों को क्या जवाब दूंगा, पत्नी को क्या जवाब दूंगा।
हम्म।
तो अब जब वह अपने गांव जाता है तो देखता है कि अरे उसकी तो झोपड़ी है ही नहीं, वो तो गायब हो गई, वहाँ पर एक सोने का महल बना हुआ है।
हम्म।
फिर वो देखता है कि उसके पास बहुत सारी ज़मीनें हैं, बहुत सारे खेत हैं, उसके दरवाजे पर बड़े बड़े हाथी हैं, उस पर महावत बैठे हुए हैं। अब उसको कभी भी पैदल चलने की ज़रूरत नहीं है, वो कहीं भी जाएगा तो हाथी पर बैठ करके जाएगा, घोड़े पर बैठ करके जाएगा। पहले जहाँ उसके पास सोने के लिए बिछावन नहीं था और वो कड़ी मिट्टी पर ऐसे ही सो जाता था, पतली सी चादर बिछा करके, और उसको नींद नहीं आती थी।
हम्म।
अब उसके लिए महल बना हुआ था, उस पर बहुत बढ़िया सेज, मतलब कि बहुत बढ़िया पलंग और उस पर गद्देदार बिछावन था।
उतने ही टाइम में कैसे महल बन गया होगा?
करवा दिया, कह रहे भाई कृष्ण भगवान थे, उन्होंने अपना जादू से उस तरह से करवा दिया। तो वही बात है कि अब उसको वहाँ बड़ी सी बिछावन पर, गद्देदार बिछावन पर उसको नींद ही नहीं आती थी, क्योंकि उसको पहले आदत थी ऐसी मिट्टी पर सोने की। किए जुड़तो नहीं को दो सवा, प्रभु के प्रताप ते दाख न भावत, है ना। तो फिर आखिरी लाइन में ये कहा गया है कि कहाँ उसको पहले सुदामा को खाने के लिए लोगों से भीख मांगने पर भी बड़ी मुश्किल से कोदो मिलता था। कोदो एक तरह का अनाज है जिसे गरीब लोग खाते हैं, या जिसको समझ लो ना कि निम्न क्वालिटी का, निम्न पुअर गरीब लोगों का मतलब अनाज मानते हैं, पुअर क्वालिटी ग्रेन्स कह लो ना, वो चीज़ बड़ी मुश्किल से कहीं कहीं से मिलता था और वो खा करके काम चलाता था।
हाँ रेफरेंस देता है। हाँ।
और अब प्रभु के प्रताप से, भगवान कृष्ण के प्रताप से, उनके कृपा से अब उसके पास खाने पीने की इतनी चीज़ें थी कि अब उसका खाने का मन ही नहीं हो रहा है।
हम्म।
तो अब यहाँ पर ये, हाँ, तो तुम्हारा ये आ, सुदामा चरित, ये आ, दोहा वाली जो बात है, ये जो कविता है, ये खत्म होती है।
खा के ही पेट भर गया होगा।
इसके लेखक कौन है?
नहीं कौन बना है?
नरोत्तम दास।
घर के भैया आता है तो कुछ पूछूंगा उससे, कुछ पूछना है।
इसमें, इसके बारे में, इस, इस कविता के बारे में मुझसे ही पूछ लो।
हाँ। हम्म। नहीं, वो उसके ओपिनियन का पूछना है कुछ।
अच्छा अच्छा, हम्म,
भैया
चलो अच्छा, इसमें से कुछ छोटे छोटे सवाल बताओ कि सुदामा की दीन दशा देखकर श्री कृष्ण की क्या मनोदशा हुई?
वो रोने लग गए, इमोशनल हो गए बहुत।
क्या क्या मुझे क्यों बुलाया?
हम्म, अच्छा।
हाँ, तो जब ये पढ़ा रहे थे तब तुम भी सुने ही होगे, तो तुम्हें डायरेक्ट सुन के समझ में आ गया इस लैंग्वेज में भी।
हम्म, हाँ एकदम आ गया।
कैसे?
अब वही तो बात है, पढ़ पढ़ के आ जाता है बहुत कविता।
ये कोई और Hindi में है पर।